सिन्धु सुतामा विश्णु प्रिया महालक्ष्मी मैया की भत जनों आप सभी को धन धान यश्च सुख वैभवित्यादी देने वाली मैया है मैया महालक्ष्मी कहते हैं इनका पूजन आराधन करने वाला प्राणी जीवन में कभी दारित्री को प्राप्त नहीं करता वेद पुराणों में तो माता महालक्ष्मी के प्राकट्य की अनेक अनेक गाथाएं है परंतु आज मैं आपको मैया महालक्ष्मी के आठ अवतारों की पवित्र संगीत मैं गाथा सुनाने जा रहा हूं कथा श्रमन से पहले जान लीजिये भक्तों माता के हर स्वरूप की महिमा अपरमपार है तथा समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाली है तो आईए सुनते हैं मैया महालक्ष्मी के आठ अवतारों की पावन गाथा बोलिये महालक्ष्मी मैया की जै महलक्ष्मी बोल रे बाणी में अमरित खोल रे बंद तरी किसमत के ताले मैया देंगी खोल रे ओ महलक्ष्मी बोल रे बाणी में मरित खोल रे बंद तरी किसमत के ताले मैया देंगी खोल रे ओ महलक्ष्मी नमो नमाः विष्णु प्यायाई नमो नमाः धन प्रदायाई नमो नमाः सिंदु सुतायाई नमो नमाः ओ महालक्ष्माई नमो नमाः जिश्न प्यारे नमो नमाः नन प्रतारे नमो नमाः जिंदू सितारे नमो नमाः भक्त जनों मैया लक्ष्मी का पहला अवतार है आदी लक्ष्मी का जिने भक्त महालक्ष्मी के नाम से भी पूचते हैं महालक्ष्मी का यह स्वरूप भिगूरिशी की कन्या के रूप में है श्रीमत भागवत पुरान के नुसार मा के इसी स्वरूप से तृदेवों का स्रिजन हुआ था और महाकाली और महासरस्वती ने भी स्रिष्टी में इसी रूप से आगार प्राप्त किया था आदी लक्ष्मी मैया जीव जनतों में, जीवन और प्राणी오ं में मोक्ष प्रदान करने वाली है तो बोलिये आदी लक्ष्मी मैया की जे भक्त जनों मा का लक्ष्मी का दूजा स्वरूप धन लक्ष्मी का है नाम से ही जग जाहिर है भक्तों मा का यह स्वरूप प्राणियों को धन धान सुख यश और वैभव प्रदान करने वाला है मा के इसी स्वरूप ने विश्णु जी का कर्ज कुबेर से चुकाया था भक्तों मा के एक हाथ में कमल पुश्पुश और दूजे हाथ में धन से भरा हुआ कलश है तो मा के इस स्वरूप को पूजने वाले जीवन में कभी रिणी नहीं रहते तो बोलिए धन लक्षमी मैया की भिगूरिशी की कन्या बनकर आदि लक्षमी मा आई तीनो देव को मैया ही तो अपने रूप से उपजाई धन लक्षमी रूप में विश्णू जी का कर्ज चुकाया था धन से भरे कलश से भक्तों धन धान तो लुटाया था जै महलक्षमी बोल रे वानी में अमरित खोल रे बंद तेरी किस्मत के ताले मैया देंगी कोल रे ओमा लक्षमै नमो नमा विश्णू प्रियारै नमो नमा धन प्रगारै नमो नमा सिंदू सुपारै नमो नमा भक्तों महलक्षमी मा कातीजा स्वरूफ धानलक्षमी अर्थात अनाजलक्षमी है अन्न पूर्णा स्वरूपा माता धान ये लक्ष्मी अपने भक्तों को अनाज प्रदान करती है यदि धान ये लक्ष्मी मा को प्रसन्न करना हो तो भोजन का अनादर कदापी नहीं करना चाहिए जिन घरों में अनाच का निराधर नहीं होता वहां धान लक्ष्मी मैया सदा अपना वास करती है तो बोलिए धान लक्ष्मी मैया की भग्दों मा का चोथा स्वरू गज लक्ष्मी का है मा का यह स्वरूप कमल पुष्प पर विराजमान है तथा दो हाती मा का आवाहन सैदेव करते रहते हैं मा का यह स्वरूप क्रिशी और उर्वर्ता प्रदान करता है मा के इसी स्वरूप के कारण इंद्र ने अपने खोए हुए राज्य को वापस प्राप्त किया था अतहे भक्त लोग इन्हें राज लक्ष्मी के नाम से भी पूचते हैं इनका पूजन करने से क्रिशी खेत्र में उन्नती और संतान प्राप्त होती है तो बोलिए राज लक्ष्मी मैया की जेए धन्य लक्ष्मी मैया भक्तों अन्न के भंडार भरे अन्न पूर्णा मैया की मिल करके सब जैकार करें क्रिशी और उर्वर्ता देता गज लक्ष्मी का रूप है राज योग भगतों को देता राज लक्ष्मी रूप है जै महलक्ष्मी बोल दे बानी में अमरित खोल रे पंद तेरी किस्मत के ताले मईया देंगी खोल रें ओ महालक्षमै नमो नमा, दिश्म प्रैया ये नमो नमा धना प्रणाय नमो नमा, जिंदु सुपाय ये नमो नमा माता महालक्षमी का पंचन सरूप है संतान लक्ष्मी का इनका आराधन करने वाली बांज इस्त्रियां भी संतान का सुख प्राप्त करती हैं भक्तों और जिन इस्त्रियों के पहले से ही बालक है वो अपनी संतानों की लंबी आयू के लिए मा के इस स्वरूप का पूजन करती है मा के स्वरूप से उनकी संतानों को अभयवदान प्राप्त होता है तो बोलिए संतान लक्ष्मी मैया की भक्त जनों मा का छटा स्वरूप वीरा लक्ष्मी का है मा का यह स्वरूप भक्तों को युद्ध में विजय प्राप्त करवाता है मा की आठ बुजाएं है जिन में मा तलवार, त्रिशूर, धनुष बान आदी जैसे हमोग अस्त्र शस्त्र धारण करती है मा वीरा लक्ष्मी के आराधन से प्राणियों को सौभाग्य और सम्रिध्धि की प्राप्ती होती है तो बोलिए वीरा लक्ष्मी मैया की संतान लक्ष्मी मैया तो बांजन को संतान दे लंबी उम्र का उन बच्चों को मैया जी वर्दान दे अस्त भुजाधारी मैया का वीरा लक्ष्मी रूप है युद्ध में तो विजय दिलवाए मैया का स्वरूप है जै महलक्ष्मी बोल रे वाणी में अमरित घोल रे पंद तेरी किस्मत के ताले मैया देंगी कोल रे ओम्मालक्ष्मै नमो नमा दिश्म प्यारे नमो नमा धनप्णारे नमो नमा सिंदु सुपारे नमो नमा भक्त जनों मा का सब्तम सरूप विजया लक्ष्मी अत्वा जया लक्ष्मी भी कहाया जाता है इस सरूप का अराधन करने से प्राणियों के जीवन के हर मोन पर उन्हें विजय प्राप्त होती है मा का ध्यान जो भी लगाता है जीवन में सदा सुख पाता है मा अस्ट भुजादारी कमल पुष्प पर विराजमान है तो अस्ट भुजी मा विजया लक्ष्मी की जय जय कार करते हुए बोलिए बोलिए अस्ट भुजी मा विजया लक्ष्मी की जय मा का अस्टम स्वरूप विद्या लक्ष्मी का है भक्तू नाम से ही जाहिर है मा का यह स्वरूप प्राणियों में विद्या और ज्यान का स्रिजन करता है मा के आराधन से सभी भक्तों को शिक्षा प्राप्त होती है और प्राणी अपने जीवन में शिक्षा के सहारे अनेक अनेक उन्नतियों को प्राप्त करता है तो बोलिए शिक्षा लक्ष्मी की विजया लक्ष्मी मैया भगतों जीत सभी को देती है आरक संकट को मैया जी एक पल में हर लेती है विजया लक्ष्मी मैया सब को बुधी ज्यान प्रदान करे ज्यान और विज्यान की शिक्षा भगतों को वो दान करे जै महा लक्ष्मी बोल रे बाणी में अमरित घोल रे बंद तेरी किस्मत के ताले मईया देंगी खोल रे ओ मालक्ष्मे नमो नमा दिश्म प्रयारे नमो नमा धन अप्रजारे नमो नमा सिंदु सुपारे नमो नमा भक्त जनो मालक्ष्मी के ये आठ स्वरूप आपको धन, संपत्ति, वैभव, यश और गीरती प्रदान करने वाले हैं तो आईए सच्चे हृदय और सच्चे भाव से खीर सागर में विद्यमान मा विश्नु प्रिया महालक्ष्मी के इन स्वरूपों का आराधन कीजिए और जीवन में सैदेव सुख प्राप्त कीजिए महा लक्ष्मी के इन आठ रूपों का आराधन करने वाला भौतिक जीवन में समस्त सुख भोग कर अंत में वैकुंट लोग को प्राप्त करता है तो बोलिए अस्ट लक्ष्मी मैया की जे जिसने लक्ष्मी मा को धाया जीवन में सुख पाया है घन धान भंडारे भरती महलक्ष्मी मा माया है कमल का पुष्प चड़ाओ भक्तों मैया का गुणगान करों चंदन तिलक लगा मैया को लक्ष्मी का आवान करों जै महलक्ष्मी बोल रे बाणी में अमरित खोल रे बंद तेरी किसमत के ताले मैया देंगी खोल रे उम्मा लक्ष्मै नमो नमा, जिश्म प्रियाय नमो नमा, ननप्रणाय नमो नमा, सिंदू जपाय नमो नमा ओम जैगणपत देवा, स्वामी जैगणपत देवा माता पार्वति तुम्हरी, माता पार्वति तुम्हरी, और पिता महा देवा ओम जैगणपत देवा एक तन्त तया वन्ता, चार भुजाधारी माते सिंदूर सुहावत, मूसा हसवारी पान चड़े देवा, तुम्हरी जैगणपत देवा लड़ुवन मोदक तुम्हको, भोग लगे ज्यारे उन्जेगणपत देवा अन्धों को आखे देते, कोडिन को काया प्रभुपूरी में खोताया वांजन पूत्र है पाती निरधन को माया उन्जेगणपत देवा स्वर्ण मुकुट है माथे, पीतां बरधारा देवा पीतां बरधारा रूप चतुर भुज शोभा देता है ज्यारा उन्जेगणपत देवा वक्र तुंड माहा काया गज मुख रूप धरे देवा गज मुख रूप धरे जो शर्णा गत आया भव से पार करे उन्जेगणपत देवा तेवी देवता सारे तब जैकार करे रिती सिधी तुम्हे देवा नित नित चवर धुरे उन्जेगणपत देवा घजान ननजी की आरति जो कोई जन कावे देवा प्रेम सहित जावे चंदन तिलक लगावे पेचित फल पावे उन्जेगणपत देवा ओम्हे लक्ष्मी माता मैया जै लक्ष्मी माता तुम कोन इस दिन ध्यावत मैया जे कोन इस दिन ध्यावत अर विशनु विधाता ओम्हे लक्ष्मी माता उमार मा प्रम्हानी तुम हे जग माता मैया तुम हे जग माता सूर्य चंद्र माध्यावत सूर्य चंद्र माध्यावत नारत रिशिगाता ओम्हे लक्ष्मी माता तुर्गारूप निरंजिनि सुक संपति दाता जो कोई तुम को ग्यावत जो कोई तुम को ग्यावत विधि सिधि धन पाता ओम्हे लक्ष्मी माता तुम पाताल ने वासनी तुम हे शुबदाता करम प्रभाव प्रकाशिनी प्रकाशिनी भवनित की ताता ओम्हे लक्ष्मी माता जिस घर में तुम रहती सब सद गुण आता मैया सब सद गुण आता सब संभव हो जाता मन नहीं घब राता ओम्हे लक्ष्मी माता तुम बिन यज्यना होते वस्त्र ना कोई पाता मैया वस्त्र ना कोई पाता खान पान का वैभव सब तुम से आता ओम्हे लक्ष्मी माता शुभ गुण मंदेर सुन्दर शीरो दधी पाता मैया शीरो दधी पाता रात्न चातुर दश तुम बिन कोई नही पाता ओम्हे लक्ष्मी माता माहा लक्ष्मी जे के आरती जो कोई जन गाता मैया पेम सहित गाता पुर आनंद समाता पुर आनंद समाता बाप उतर जाता ओम्हे लक्ष्मी माता ओम्हे लक्ष्मी माता मैया जै लक्ष्मी माता तुम कोई इस दिन ध्यावत मैया जै कोई इस दिन ध्यावत हर विशनु विधाता ओम्हे लक्ष्मी माता मैया मैशे लक्ष्मी माता ओम्हे लक्ष्मी माता झाल झाल फित प्त अ P09